जै मातादी महा अस्टमी जिस दिन मा महा गौरी की पूजा आराधना की जाती है इस दिन भी सेश प्रियोग किये जाते हैं आज हम आपको साथ प्रियोग बताएंगे अपनी सुविधा के अनुसर मनोकामना के अनुसर कोई भी एक प्रियोग कर लीजेगा देखिए सबसे पहला मा को जो भोग लगाएंगे वो या तो दूद का या फिर नारियल का लगेगा लेकिन दूद का ऐसे नहीं लगेगा एक स्टील या फिर चांदी की कटोरी में गाय का दूद ले लें कच्चा दूद इसमें एक चांदी का कराने वाला प्रियोग है और दूसरा प्रियोग है सत्रू बिरोधी से मुक्ती पाने के लिए तंत्र क्रियाओं से मुक्ती पाने के लिए एक सिंपल सा प्रियोग मातारानी को एक कटोरी में काली मिर्च के दाने थोड़े से ले ले और थोड़ा सा मिसरी के दाने रख कर उनको भोग लगाईए तो काली मिर्च और मिसरी दोनों मिक्स करके एक ही कटोरी में भोग लगाईए और बाद में जो मिसरी के दाने है परसाथ कुरूप में लोगों में बांड दें मा महागौरी की पूजा की जाती है मादुर्गा की आठमी सक्ती का नाम ही महागौरी है और मागौरी का रूप बहुत ही सरल, सुलब और मोहक है महागौरी की चार भुजाएं हैं और इनका वाहन व्रिसब है इनके उपर के दाहिने हाथ में अभय मुद्रा और नीचे वाले दाहिने हाथ में त्रिसुल है उपर वाले बाएं हाथ में डमरू और नीचे वाले बाएं हाथ में बर्मुद्रा है और इनकी मुद्रा अत्यंत ही सांथ है इनकी उपासना से भक्तों को सभी कस्ट उनके दूर हो जाते हैं और मां गौरी की उपासना अगर आप सरल तरीके से करें तो मां का आसिरबात खुद वखुद मिल जाता है एक कथा आती है कि मां ने पारवती रूप में भगवान सिव को पती रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी और इस कठोर तपस्या के कारण इनका सरी एकदम से काला पड़ गया और इनकी तपस्या से प्रसन होकर जब भगवान सिव ने इनके सरीर को गंगा जी के पवित्र जल से धोया तब वह बिद्दुत प्रभा के समान अत्यन्त कांती में गौर वर्ण का हो गया और तभी से इनका नाम महागौडी पड़ा मा महागौडी का पूजा करने से अस्मरन करने से भक्तों को सरवाधिक कल्यान प्राप्थ होता है क्योंकि अगर मा की पूजा की जाए तो अलौकिक सिध्धियां प्राप्थ होती है और इनके चर्णों की सरन में आने के लिए हर किसी को प्रयास करना चाहिए कैसे मा को मनाएं कैसे तमाम तरह के पुजा पाट के विधी विधान करें आज हम बहुत सिंपल तरीके से जानेंगे मा के आठवे सरूप मा महागोरी की पुजा का विधी पीले वस्तर आपको धारन करना है असनान बेगेरे करके इसके बाद आप अपने घर के पुजास्थान पर ही मा के सामने एक दीपक जलाईए लाल धागे की बाती होगी और दो लॉंग डाल दीजे इसके बाद मा को सबसे ज़्यादा प्री है स्वेत यानि सफेद पुस्प और पीले रंग के पुस्प आपके पास जो भी है आप मा को वही अर्पित करे इसके बाद मा के मंत्रों का जब करना चाहिए देखिए मा गौरी का समंध सुक्र नामक ग्रह से है यानि की मा की पुजा करने से आपका सुक्र मजबूत होता है जीवन में सुख बढ़ता है सुख वाला पार्ट खास कर जो पुरूसों का वेवाह का कारक सुक्री होता है और सब के लिए जीवन में भौतिक सुख आनंद सुक्र ही देता है मा का मंत्र है ओम रिंग गौर्ये नमहा ओम रिंग गौर्ये नमहा एक बात और मा को सफेद मिठाई का भोग लगाईएगा क्योंकि सफेद मिठाई सफेद वस्तू मा को विसेश प्री है इसके बाद आपके पास गुलाब का इत्र या चंदन का इत्र जो भी है मातारानी को अरपित करें और बाद में इस इत्र को आप बेभार कीजिएगा अपनी नाभी में लगाईएगा सत्रू बिरोधी सांथ होंगे और आपका भाग्य मजबूत होगा चुकि इस दिन हमने कहा कि सुक्र को मजबूत करने के लिए भी इस दिन विसेश प्रियोग किये जाते हैं तो आप सुक्र को बेहतर करने के लिए सुक्र का मंतर है ओम सुम सुक्राय नमह इस मंत्र का 108 वार जब करें तो सुक्र समंधी बाधाएं दूर होंगी और जीवन में सुक्र ऐस्वरे बढ़ेगा और जो इत्र है सम्हाल के रखें निमित रूप से प्रयोग करें तो जीवन में पॉजिटिव आपको इसके फल मिलेंगे तो अब थोड़ा और आगे बढ़ते दिखिए अस्टमी तिथी के दिन पास के किसी भी मंदिर में अगर आपके लिए संभव हो तो एक पानी वाला नारियल उस पर मौली धागा लपेट कर और स्वस्तिक या ओम का निसान बना कर आप इसको किसी भी मा दुरगा के मंदिर में भेट कर दे ऐसा करने से पूरा साल बिग्न बाधाओं से रक्षा होती है और मा को स्रिंगार की वस्तू अतीप्रिय है इसलिए आप उनको जरूर अरपित करें अगर आप मंदिर नहीं जा पा रहे हैं आपके हैं सुविदा नहीं है भी जाने की वाइरस का वक्त है तब ऐसे में अपने घर में ही अरपित कर दीजिएगा और बाद में उसको कुछ वस्तू अपने पास रख लें और कुछ पास के किसी मंदिर में या किसी सौभागेवाल इस तरी को दे दीजिएगा सकते हैं सुबह में साम में कभी भी कीजिए क्या करेंगे देखिए जीवन में धन आता रहे जरूरत के समय धन की परिसानी ना हो कभी कभी क्या होता है आपको जब जरूरत है तब पैसे ही नहीं रहते सभी पैसे ब्लॉक हो गए हैं तो इन चीजों से रक्षा के लिए एक कटोरी में दूद ले ले कटोरी मिट्टी का भी हो सकता है चांदी का भी हो सकता है तो दोनों में से कोई भी ले ले लें कटोरी अगर मिट्टी का कटोरी नहीं है तो दीपक है ना मिट्टी का नया उसी में ले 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 इसमें दूध ले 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 और दूध में एक चांदी का सिक्का अगर आपके पास चांदी का सिक्का नहीं है तो एक रुपय का एक सिक्का आप नॉर्मल जो होता है उसी को धोकर उसमें डाल कर मातारानी को अरपित कर दें मां से प्रार्थना करें कि धन की मुस्किलें दूर कीजिए मां के सामने इसको एक घंटे तक रहने दे और एक घंटे रहने के बाद आप जो सिक्का है इसको आप धोकर धोकर नहीं पोच कर अपने पास सुरक्षित रख लें और जो कटोरी वाला दूद है थोड़ा थोड़ा परशाद के रूप में खाई ये बांकी के किसी पौधे में डाल दीजेगा थोड़ा सही आपको लेना है दूद जादा बरबाद नहीं करना है जितने में सिक्का डूप जाए तो इस दिन एक और छोटा सा प्रयोग की आता है हमने कहा कि माता रानी के मंदिर में जाकर आपको नारियल अर्पित करना है तो आज के दिन मांको नारियल का भोग तो अर्पित होगा ही साथ ही इस नारियल को आप विसेज मनोकामना की पूर्थी के लिए आप कोई भी एक मननत मांगते हुए नारियल को अपने सर से उल्टा तीन बार फिरा कर बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें तो जीवन की मुस्किलें समाफ्थ हो जाती है बहता हुआ जलना हो तो पीपल के नीचे रख दें या फिर आप जब माता रानी को अर्पित करने जाएंगे अगर आपके पास ना पीपल का पेड़ है ना भाता हुआ जल है तब आप सर से तीन बार फिडा कर माता रानी के मंदिर में रख दीजिएगा जीवन की मुस्किलें समाप्त होगी और आपकी विसेश मनोकामना पूर्ण होगी अब देखिए इस दिन छोटी करनियाओं की हुजा करने का बिधान है अस्टिमी के तिथी के दिन करनिया भोजन कराने का महत्त है बहुत सारे नियम है लेकिन सिंपल तरीके से हम जानेंगे कि नवरात्र जो है न केबल बृत उपवात का पर्व नहीं है बलकि करनियाओ के समान इसलिए कारी करनिया को इस दिन भोजन किरा जाता है तो आप दो वर्ष से लेकर आप 9 वर्ष या 11 वर्ष तक की करनिया का पूजन कर सकते हैं हमारा जो धर्म गरंत हैं वो 2-11 साल तक की कन्या के बारे में बात कहता है तो आप उसी उम्री के बच्चों को लाकर उसमें एक लड़का भी हो लाकर उनका पैर धुलाईए चरन पकार ये फिर उनको सम्मान के साथ आल लड़कियां हैं तो आलता पहनाईए उनका स्रिंगार कीजिए उनको खाने में आप हल्वा पूरी इसके बाद आप कुछ मीठी वस्तू साथ्विक भोजन आपको बना कर उनको खिलाना है और इसके साथ ही उन्हें स्रिंगार की वस्तू आप छोटी करनिया को दे सकते हैं रुमाल नहीं दीजिएगा बाकी की चीज़े आप दे सकते हैं और बच्चों को खिलोना है टिफिन बॉक्स है या फिर वाटर बोतल है आपको जो भी आपकी इच्छा वो दे दे कुछ दक्षिना के रूप में आप कोई फल दे दीजिएगा तो इस तरह से महास्टमी के दिन आप ये प्रियोग करके कन्या पूजन का आपको फल मिलेगा और इस दिन एक और छोटा सा प्रियोग किया जाता है चुकि महास्टमी का दिन है और अगर हम जोतिस की माने तो अस्टमी के दिन महिलाएं अपने सुखाक के लिए देवी मा को चुनरी भेंट करती है वैसे एक और बात महास्टमी के दिन आपको मातारानी को सिंदूर पहनाने के बाद जो सिंदूर उंगली में लगा रह गया उसी से सबसे पहला जो आप मांग भरेंगी उससे होगा यानि अस्टमी बेगर करने के बाद मातारानी को सिंदूर लगा के अपनी मांग भर ले तो अखंड सौभाग का वरदान मिलता है देखिए अगर आप मान लेते हैं आपको छोटी करनिया नहीं मिल पा रही चुकि अभी तक करोरा गया नहीं है तो ऐसे में आप जो पूरी है हल्वा है चना है इसको आप किसी गाए को खिला दे तो करनिया पूजन के इतना ही फल आपको मिलेगा हम आप से विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लेगे तो लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें हर हर महादेब